Hello friends, welcome to Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग OMR sheet को भरने के लिए सीखने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स, अभी मैट्रिक और इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम चल रहा है और इस एग्ज़ाम में देखा जा रहा है कि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो OMR sheet को भरने में ही गलती कर दे रहे हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि OMR sheet को भरने में कौन-कौन सी सावधानियां को बरतनी चाहिए और इसके बाद आप कभी भी OMR sheet को भरने में गलती नहीं करेंगे। तो इसके लिए मैं एक एडमिट कार्ड को भी लेकर के आया हूँ। इसमें मेन क्या-क्या रहता है तो देखिए, रोल कोड रहता है, रोल नंबर रहता है और रजिस्ट्रेशन नंबर रहता है। और आपके पास जो एडमिट कार्ड होगा उसमें सारा कुछ ये सब मेंशन होगा, name of the college, name of the candidate, name of mother, name of father और हस्बैंड नेम, और यहाँ पर सेंटर कोड भी रहता है। तो इस तरह से यहाँ पर जो है वो देखिए, OMR sheet जो आपका रहेगा उसमें सबसे पहले नाम लिखना रहेगा। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि अपना नाम जो है वो ब्लॉक लेटर में लिखना है। ब्लॉक लेटर यानी कि कैपिटल लेटर में। तो अपना नाम जो है वो ब्लॉक लेटर में लिख लेना है। जैसे कि इस एडमिट कार्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर नाम लिखा हुआ है काजल कुमारी, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कैपिटल लेटर में Kajal, K A J A L, Kajal हो गया। उसके बाद कुमारी। देखिए, बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन रहता है कि आखिर हम एग्ज़ाम में कौन सा पेन लेकर के जाएं OMR sheet भरने के लिए। तो OMR sheet भरने के लिए आप अपने एग्ज़ाम में दो पेन लेकर के जा सकते हैं। एक आप ब्लू पेन लेकर के जा सकते हैं और दूसरा कि आप ब्लैक पेन लेकर के जा सकते हैं। आपको वहाँ पर जो पेन से भरने के लिए बोला जाए आप उसी पेन का यूज करें। तो चलिए, यहाँ पर हमने नाम को भर दिया। उसके बाद यहाँ पर रहता है क्लास। तो क्लास में आप जिस क्लास में हैं, यानी कि आप अगर टेन क्लास का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो टेन क्लास लिखिएगा, और अगर ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो ट्वेल्थ क्लास लिखना है। जैसे कि रोल नंबर, एडमिट कार्ड में रोल नंबर लिखा हुआ रहेगा। मान के चलिए जो जीरो दो सौ छप्पन रोल नंबर है तो यहाँ पर जीरो दो सौ छप्पन रोल नंबर लिख दिए। उसके बाद कौन सा सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है, तो मान के चलिए आज सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है इंग्लिश का, तो यहाँ पर इंग्लिश लिख देंगे। उसके बाद बारी आता है यहाँ पर OMR sheet को फिल करने का। तो देखिए यहाँ पर है रोल कोड। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने एडमिट कार्ड में देखना होगा कि रोल कोड क्या है। तो रोल कोड देखिए यहाँ है इक्कीस जीरो छप्पन।
तो यहाँ पर हम रोल कोड को भर देंगे। 21 है तो 2 को हम लिखेंगे इसमें, उसके बाद 1 को लिखेंगे इसमें, 0 को इसमें लिखेंगे इस बॉक्स में, और 5 को इस बॉक्स में, और यहाँ पर 6 को लिखेंगे। उसके बाद क्या करना है कि 2 यहाँ पर है तो यहाँ पर देखना है इसके नीचे कि आखिर 2 कहाँ पर है, तो 2 जो है वो यहाँ पर है। उसके बाद इस गोले को क्या करना है कि पूरी तरह से भर देना है। गोला भरने में सावधानी बरतना है कि ये देखिए यहाँ पर जो बाउंड्री दिया गया है उससे बाहर ना निकल पाए। जैसे कि यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, सारा कुछ लिखा हुआ है, कृपया इस क्षेत्र में कुछ न लिखें, please do not write in this area. देखिए गोला को कैसे भरना है, तो गोला को इस तरह से नहीं भरना है, चतुर्भुज के आकार में यानी वर्ग के आकार में नहीं भरना है कभी भी। गोला को हमेशा गोल करके भरना है इस तरह से। उसके बाद है 21, एक है तो यहाँ पर एक है, तो देखिए एक वाला गोला को पूरी तरह से हम लोग भर देंगे, इस तरह से हम लोग भर दिए। उसके बाद देखिए जीरो, जीरो कहाँ पर है, तो जीरो देखिए सबसे नीचे में है, तो जीरो यहाँ पर है, तो जीरो यहाँ पर हम लोग इस गोला को पूरी तरह से ऐसे भर देंगे। उसके बाद देखिए क्या है, पाँच है, तो पाँच कहाँ पर है, देखिए इस लाइन के नीचे देखिए पाँच कहाँ पर है, यहाँ पर पाँच है, तो इस पाँच को हम पूरी तरह से क्या किए, भर दिए। पूरी तरह से हमको गोल कर देना है। चलिए यहाँ पर गोल कर दिए। उसके बाद देखिए छः, छः कहाँ पर है, तो छः है यहाँ पर, तो छः को क्या करेंगे, पूरी तरह से गोल कर देंगे। सावधानी ये बरतना है कि इस गोला से बाहर जो है वो हमारा ये न निकल पाए, नहीं तो ये जो होगा वो गलत हो जाएगा। और दूसरी बात क्या होगा कि OMR मशीन जो है वो रीड नहीं कर पाएगा। फिर यहाँ पर है देखिए अनुक्रमांक, तो अनुक्रमांक यानी कि रोल नंबर, तो देखिए रोल नंबर यहाँ पर कितना है, जीरो दो सौ छप्पन, तो यहाँ पर लिखेंगे जीरो इस बॉक्स में, दो लिखेंगे इस बॉक्स में, पाँच लिखेंगे इस बॉक्स में, और फिर छः इस बॉक्स में। तो ये हो गया जीरो दो सौ छप्पन। अब यहाँ पर हमको देखना है कि जीरो कहाँ पर है, तो जीरो जो है ये वो यहाँ पर है, तो ये जीरो को भर लिए। अब इसी तरह से हम इसको फटाफट भर लेते हैं। तो देखिए जीरो को यहाँ भर लिए, दो यहाँ पर है तो एक दो, दो को पूरी तरह से रंग लिए, पाँच कहाँ पर है यहाँ पर भर लिए, छः कहाँ पर है यहाँ पर, तो इसको भर लिए। उसके बाद देखिए जो मेन चीज़ आपको देखना है वो ये है पंजीयन संख्या यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर। देखिए यहाँ पर जो है वो रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया है इक्कीस जीरो छप्पन, उसके बाद डैश है आर कैपिटल में ए कैपिटल में, फिर है जीरो एक चार दो, फिर है दो हज़ार इक्कीस। देखिए तो इसको क्या करेंगे कि यहाँ हम लोग भर लेते हैं। देखिए इक्कीस जीरो छप्पन, तो यहाँ लिखेंगे इक्कीस जीरो पाँच छः, इक्कीस जीरो छप्पन हो गया। उसके बाद यहाँ पर है जीरो एक चार दो, जीरो एक चार दो। उसके बाद क्या है, दो हज़ार इक्कीस। चलिए दो दो सौ इक्कीस लिख देते हैं, क्योंकि इस वाले OMR sheet में उतना जगह नहीं दिया हुआ है, क्योंकि ये टेंथ और इंटरमीडिएट के क्लास के लिए OMR sheet नहीं है, ये एक दूसरे कक्षा के लिए है। देखिए अब यहाँ पर देखिए हम लोग यहाँ पर सिर्फ सीखने के लिए हम लोग इस ओ एम आर को भर रहे हैं। देखिए क्या करना है, दो है तो दो कहाँ पर है, इसके नीचे है। चलिए तो दो को हम लोग यहाँ पर रंग दिए। उसके बाद एक कहाँ पर है, तो एक यहाँ पर है। चलिए तो ये भर दिए। उसके बाद कहाँ है जीरो, तो जीरो को यहाँ पर आना है सबसे नीचे में, तो यहाँ पर है जीरो, तो ये जीरो को रंग दिए। उसके बाद देखिए फाइव है तो फाइव को यहाँ पर रंग दिए। उसके बाद क्या है सिक्स, तो यहाँ पर सिक्स को पूरी तरह से क्या करेंगे, रंग देंगे। देखिए तो इस तरह से हमको OMR sheet को पूरी तरह से भर लेना है। इस वाले बक्से को भी भर लेना है, तो चलिए इसको भर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हम रजिस्ट्रेशन नंबर को पूरी तरह से भर लिए हैं। उसके बाद आता है यहाँ पर परीक्षार्थी का नाम। परीक्षार्थी का नाम यानी कि कैंडिडेट का जो भी नाम हो उसको यहाँ पर लिखना होता है। और यहाँ पर इंडिकेट भी किया हुआ है कि in capital, capital letter in English, English में हमको क्या करना है कि कैपिटल लेटर में लिखना है, यानी कि बड़े-बड़े अक्षरों में लिखना है। तो देखिए कैंडिडेट का नाम यहाँ पर देखिए क्या था, तो यहाँ कैंडिडेट का नाम था काजल कुमारी। चलिए तो यहाँ पर लिख लेते हैं काजल कुमारी। देखिए के हो गया, एक बॉक्स में के, दूसरा बॉक्स में ए, फिर यहाँ पर तीसरा बॉक्स में जे, और फिर चौथा बॉक्स में ए, और फिर पांचवा बॉक्स में एल। देखिए उसके बाद ऐसा बात नहीं है कि यहीं पर हम कुमारी लिखेंगे, नहीं, एक बॉक्स को छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पर Kumari K U M A R I. तो इस तरह से हम लोग क्लियरली हम लोग लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर है देखिए परीक्षार्थी का पूरा हस्ताक्षर, तो यहाँ पर परीक्षार्थी जो है वो अपना हस्ताक्षर करेंगे। हस्ताक्षर आप जैसे करते हैं वैसे आप अपना यहाँ पर हस्ताक्षर कर लेंगे। और फिर है यहाँ पर वीक्षक का हस्ताक्षर, इनविजिलेटर के सिग्नेचर, इसको आपको छोड़ देना है और इसको भी छोड़ देना है। केंद्राधीक्षक की मुहर एवं हस्ताक्षर, इसको छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पर बात आता है क्वेश्चन को सोल्व करने का। देखिए तो आपके एग्जाम में चालीस जो हैं वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं। तो देखिए मान के चलिए कि पहला नंबर सवाल का आंसर हमारा है तीसरा। तो देखिए पहला का तीसरा, तो तीसरा कहाँ पर है, तो तीसरा है यहाँ पर एक दो तीन। तो पहला का अगर तीन सही है तो यहाँ पर तीसरा को हम पूरी तरह से क्या करेंगे, भर देंगे, यानी कि रंग देंगे। अब ये कंप्लीट हो गया। अगर मान के चलिए दूसरा नंबर सवाल का आंसर अगर है पहला, तो एक को हम पूरी तरह से रंग देंगे।
अगर मान के चलिए तीसरा नंबर सवाल का आंसर है चौथा, तो ये चार को हम पूरी तरह से क्या करेंगे, पूरी तरह से हम यहाँ पर गोल कर देंगे। ध्यान रहे ये जो गोला है वो बाहर ना निकल पाए इस सर्कल के बाहर। चौथा का मान के चलिए दूसरा है, तो यहाँ पर हम भर देंगे आंसर में दो, यानी कि दो को पूरी तरह से हम रंग देंगे। एक चीज़ आपको सावधानी बरतनी है कि मान के चलिए कि पांचवा का आंसर को हम रंग चुके हैं पहले तीसरा, चलिए तो तीसरा रंग दिए, उसके बाद हमें लगा कि नहीं इसका जो आंसर था वो तो दूसरा होना चाहिए, तो इस स्थिति में आप लोग क्या करते हैं कि ये दूसरा को भी रंग देते हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि पांचवा नंबर का जो सवाल है वो दो आंसर हो गया, एक तो हो गया ये दूसरा वाला और एक तो हो गया ये तीसरा वाला। तो मतलब कि क्या है कि ये जो है ना वो गलत हो गया, ये गलत हो गया। OMR मशीन जो है इसको रीड ही नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं रीड कर पाएगा? क्योंकि इसका आंसर जो है वो दो आप भरे हो, तो ये क्वेश्चन जो है फाइव नंबर वो ऐसे ही गेट आउट हो गया। तो ये चीज़ को सावधानी बरतना है कि आपको एक ही गोला को भरना है। देखिए इधर गोला को कैसे भरना है वो चीज़ आपको दिया हुआ रहेगा कि सही तरीका क्या है गोला भरने का। तो इस तरह से पूरा पूरी गोल करना है, इस तरह से सिर्फ टिक करके नहीं छोड़ देना है और इस तरह से काट भी नहीं देना है। देखिए यहाँ पर है कि गोला को आधा भरा गया है, तो ये भी गलत प्रोसेस है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है गलत तरीका। उसके बाद देखिए गलत तरीका है ये भी, जैसे कि यहाँ पर दो को छोड़ दिया गया और यहाँ पर तीन रंग दिया गया, एक दो तीन, तीन को रंग दिया गया, मतलब कि ये तीनों क्या है, गलत है। तो इस तरह से देखिए सही कौन है, तो एक ही सही है। देखिए यहाँ पर क्या है कि ये जो सवाल था उसमें दूसरा नंबर सही था, तो ये दो को पूरा पूरी भरा गया तो ये करेक्ट हो गया। और यहाँ पर देखिए इस तरह से टिक नहीं करना है, काट भी नहीं देना है, इस तरह से आधा भी गोल नहीं करना है, और कोई भी एक में मान के चलिए पहला का सवाल है तो इस तरह से हमको तीनों नहीं भर देना है, तो ये भी गलत हो जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए आपको भर करके दिखाया गया है रोल नंबर, रोल कोड को कैसे भरना है, रोल नंबर को कैसे भरना है और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर को कैसे भरना है। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको OMR शीट भरने के लिए अच्छे से समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स आप OMR शीट भरने के लिए गलती कभी ना करें। तो वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करें। धन्यवाद।